वेलकम टू मोमिन्स किचिन आज की हमारी रेसिपी है कैंटलूप शेक या खरबूजे का शेक भी आप कह सकते हैं मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन पर क्लिक करें जिससे आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले देखने मिलेंगी सबसे पहले हम कैंटलूप यानि के खरबूजे के ऊपर के इस तरह से भाब को कट करेंगी और मुझे कैंटलूप शेक यानि के खरबूजे का शेक बनाना है और इसी में मुझे सर्फ करना है तो मैं इसके ऊपर से बहुत ही कम भाब को कट करूँगी और फिर इसके जो बीश के हिस्से में सारी बीश या सीर्ड थी है उसे मैं इस तरह से सबसे पहले निकालेंगे हम तेज़ छूडी का हम इस्तेमाल करेंगे और बहुत ही ध्यान से करेंगे कि हमारे हाę पर नहीं लगे और इस तरह से मैंने अन्दर से उनकी सारी जो बीज है या सीड्स है उन्हें इस तरह से निकाल देंगे हम अच्छे से चेक करेंगे हमारे शेक में कोई सीड्स नहीं आए इसके लिए हम सबसे पहले सीड्स को ही अच्छे से निकालेंगे सिर्फ थोड़ा सा हमें कट करके सीड्स निकालेंगे अब देखें आप मैंने बहुत ही अच्छे से सारी सीट्स निकाल ली हूँ इस केंडलूप की इस खरबूजे से. अब मैं इसके आज पास इस तरह से कट्स लगवाऊंगी के अंदर ही अंदर यह जो खरबूजा है यह कट होने लगे और इसका जो पल्प है वो हम निकालेंगे. इसके एजिस पर मैं कट बिल्कुल भी नहीं लगाऊंगी क्योंकि अगर यह भार की तरफ से अगर कट होता है तो हमारा जो जूस मुझे इसमें सर्व करना है वो फिर सारा लीक होकर भार आ जाएंगा और मैं सर्व नहीं कर पाऊंगी इसके लिए हम ध्यान में रखते आरी छूरी जो है वो बिल्कुल भी ना लगे और स्लोली स्लोली में थोड़ा थोड़ा पल्प निकालते रहूंगी कि इस तरह से हम सारा पल्प खर्भूजे से कट करके निकाल देंगे देखे आप मैंने सारा पल्प काफी हद तक निकाल चुकी हूँ इसका जहांकर मुझे थिक थोड़ा सा पल्प नजर आ रहा है तो उसे मैं हलके हाथ से निकाल रही हूँ आप इसे ग्लास में भी सर्फ कर सकते हैं बटी थोड़ा सा यूनीक और अच्छा लगा मुझे सर्फ करने के लिए तो मैं इस तरह से इसे ट्राय करके आपको बता रही हूँ वरना आप नॉर्मल तरीके से खरबुजे को काट ले और इसका उसी तरीके से शेक बना ले जैसे मैंने बनाई हूँ और ग्लास में सर्फ करके इंजॉय करें कुछ खर्बुजे के हम इस तरह से पीसिस करेंगे उन्हें ब्लेंडर में ब्लेंड नहीं करेंगे उनका इस्तेमाल हम इस तरह पीसिस में करेंगे और बाकी जितना केंटलूप ता 70% केंटलूप मैंने वो सारा ब्लेंडर में दाल दी हूँ 30% केंटलूप खरबुजे को मैंने आपको बताई हूँ उस तरह से पीसिस करके प्लेट में रख दी हूँ जो जूस भी है वो भी हम दाल देंगे इस तरह से ब्लेंडर में कंटलूप का कट करते समय जो निकला है त्री टेबल स्पून मैंने चीनी का इस्तेमाल कियूं शकर क्योंकर मेरा खरबुजा बहुत मीटा है तो मैंने बहुत कम छीनी इस्तेमाल की हूँ अधिए हूं हम शकर 200 ml वीप क्रीम या कोई भी क्रीम या गाड़ी मलाई आप 200 ml के इस्तेमाल करें और इसे भी हम ब्लेंडर में दालेंगे क्योंकि ये सारे फ्रूट्स और मलाई जो है ये फ्रीज में थी इसके लिए मैं इसमें आइस पीस या बरफ एड़ नहीं करने वाली हूं आप चाहे तो आइड कर सकते हैं ब्लेंडिंग करते समय आइस क्यूबस अच्छे से हम इने ब भूजे बताई थी उन्हें हम बॉटम पार्ट पर इस तरह से डालेंगे और इसके बाद हम जो शेक मैंने बनाई थी वह सारी पूरी शेक जो है वह इसमें एड़ करेंगे और इसे हम गार्णीश करेंगे कट की होवे बादाम पिस्ता और काजू के साथ और यह थंड़ा थंड़ा चिल्ड कैंटलूप हम अपनी फैमिली के साथ इंजॉय करेंगे आप भी बनाए और हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि यह कैसा बना है